Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको शरद पूर्णिमा के बारे में बताऊंगी कि शरद पूर्णिमा क्या होती है, ये किस दिन मनाया जाता है, इसका उद्यापन कैसे करते हैं और इसकी क्या कहानी है। सबसे पहले आश्विन शुक्ल पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहा जाता है। धर्मशास्त्रों ने इसको कोजागर व्रत के रूप में कहा है, किसी ने इसे कौमुदी व्रत भी कहा है। भगवान श्री कृष्ण ने इस दिन रासोत्सव किया था, क्योंकि कहा जाता है कि रात्रि को चंद्रमा की किरणों से अमृत बरसता है। इस दिन मंदिरों में विशेष पूजा पाठ किया जाता है, भगवान को खीर का भोग लगाया जाता है, चांदनी में भगवान को विराजमान किया जाता है और श्वेत वस्त्र धारण कराए जाते हैं। शरद पूर्णिमा से कार्तिक स्नान प्रारंभ हो जाते हैं, व्रत प्रारंभ हो जाते हैं। माताएं अपने संतान की मंगल कामना के लिए ये व्रत रखती है, देवी देवताओं की पूजा करती है। शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पृथ्वी के बहुत निकट होता है, तो कहते हैं कि अमृत बरसता है। इस दिन खीर बनाई जाती है, चपड़ा बनाया जाता है और रात्रि को इसे बाहर चंद्रमा की रोशनी में रखा जाता है और दूसरे दिन इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। चंद्रमा की रोशनी में सुई में धागा पिरोते हैं, कहा जाता है कि इससे आंखों की रोशनी तेज होती है। उद्यापन कैसे करना है? यदि कोई इस शरद पूर्णिमा को व्रत रखे और आगे आने वाली 13 पूनम को वो उद्याप को व्रत रखे, उसके बाद इसका उद्यापन करें। उद्यापन उद्यापन करने के लिए चांदी के एक बर्तन में मेवा भरकर रोली चावल से पूजा करके रुपया चढ़ाएं और फिर सासू जी को पाए लाकर लगाकर इसे दे दें। यदि कोई चूनर पूनम करता है तो वो इसी तरह करते हैं कि 13 पूनम करते हैं। फिर पहली चुंदड़ी की साड़ी सासू जी को दी जाती है, बाकी 12 साड़ियाँ अपने घर में बहन बेटियों को और ब्राह्मणी को दें। यदि कोई चूड़ा पूनम करता है तो वो भी इसी दिन से शुरू करते हैं और ये भी 13 पूनम होने तक किया जाता है। फिर 13 चूड़े, सबसे पहला चूड़ा अपनी सासू जी को पाँव छू कर दे, बाकी के 12 चूड़े अपनी बहन बेटियों को दें और एक चूड़ा ब्राह्मणी को अवश्य दें। कहानी ये है, प्राचीन समय की बात है। एक जमींदार के दो पुत्रियां थीं। पहली इस व्रत को पूरा करती थी और दूसरा इस व्रत को अधूरा ही करती थी। अतः दूसरी के जो भी संतान होती थी वो मर जाती थी। उसने पंडितों से पूछा कि मेरी संतान जीवित क्यों नहीं रहती? तब पंडितों ने बताया कि पूर्णिमा का व्रत आप अधूरा करते हो, इससे तुम्हारी संतान जीवित नहीं रहती। इतना जान लेने पर वह पूरा व्रत करने लगी, किंतु थोड़े दिन बाद उसका लड़का हुआ और होते ही फिर से मर गया। उसने मृत लड़के को सुलाकर बड़ी बहन के पास गई, उसे बुलाकर लाई। वो जैसे ही बैठी तो उसका उसके छूते ही बच्चा जीवित हो उठा और रोने लगा। बच्चे की आवाज़ सुनकर छोटी बहन हर्षित हो गई और बहन, ये तेरे भाग हैं जिसकी वजह से मेरा बेटा आज जिंदा हुआ है। तू व्रत पूरा करती थी और मैं अधूरा करती थी, इस दोष से मेरे बच्चा मर जाता था। और गांव में ढिंडोरा पिटवा दिया कि जो भी पूर्णिमा का व्रत करे वह पूरा करे, अधूरा ना करे। तो आज मैंने आपको शरद पूर्णिमा की कहानी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है।